हे गाइस, जय हिंद। एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है। सो, आज की वीडियो आप सभी के लिए इंपॉर्टेंट होने वाली है। जो भी स्टूडेंट्स यहाँ पे फर्स्ट सेमेस्टर के एग्जाम्स में बैठने वाले हैं उनके लिए स्पेशली। क्यों? क्योंकि यार देखो, जब मैं फर्स्ट ईयर या फर्स्ट सेमेस्टर में था, क्योंकि मेरे टाइम पे तो ईयर एग्जाम होते थे, तो जब मैं फर्स्ट ईयर में था तो मेरे को भी कई सारे डाउट्स थे कैसे प्रिपेयर करूं। तो मैं आपको कुछ यहाँ पे फोर Golden Rules बताने की कोशिश करूँगा जिसकी मदद से आपको एक गेस लग सकता है कि हाँ किस तरीके से आपको जाना चाहिए, आगे मूव ऑन करना चाहिए और आपके जो सेमेस्टर एग्जाम्स हैं उनके लिए 20 दिन में प्रिपेयर आप इजीली से कर सकते हो। तो चलिए विदाउट वेस्टिंग टाइम स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट नंबर पॉइंट मैं आपसे बोलूँगा कि यूनिट वाइज स्टडी बहुत ज़रूरी है, ठीक है, क्योंकि अब जो है वो कॉन्सेप्ट नहीं रहा है, आप सभी को पता है। ऐसा कोई भी थंब रूल नहीं है अब कि आपको हर यूनिट से दो क्वेश्चन आएंगे। इसका मतलब अगर आपके पाँच यूनिट है तो पाँच यूनिट से दो दो क्वेश्चन मिला के आएंगे, ऐसा कुछ नहीं है। अगर आपको इस चीज़ में या पेपर के पैटर्न को लेकर कुछ भी कन्फ्यूजन है तो आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाइए, वहाँ पे वीडियो का लिंक दिया हुआ है, उस वीडियो को देख लीजिए, वो कन्फ्यूजन आपका दूर हो जाएगा। मैंने आपको मॉडल पेपर भी एक दिखा रखा है अभी जो यहाँ पे एग्जाम्स हुए थे उसका। सो वहाँ पे आपको पता चल जाएगा कि टोटल कितने क्वेश्चंस आएंगे और कितने टोटल क्वेश्चंस यहाँ पे टेन आएंगे, उसमें से फाइव करना होगा, किस तरीके का वो पैटर्न आपको वहाँ मिल जाएगा। सो यहाँ पे मैंने बताया कि यूनिट वाइज स्टडी, सपोज आपके जितने भी पेपर हैं, सिक्स पेपर्स हैं, चाहे वो B A, B S C, B com, उसमें अगर पार्ट वन पार्ट टू की बात करें तो भी आपको दोनों ही पार्ट प्रिपेयर करने पड़ेंगे for scoring good marks, for scoring well marks. और यहाँ पे बता दें कि आपको एक पार्ट में, ठीक है, एक पार्ट में जितने भी यूनिट्स हैं तो उन सभी यूनिट्स को प्रिपेयर करना है, क्योंकि टोटल टेन क्वेश्चंस आएंगे, बट कहाँ से आएंगे ये आपको नहीं पता है। सो ऑल्दो आपको क्या करना है, जो भी आपके यूनिट्स हैं, कुछ कुछ में यूनिट्स नहीं दे रखी हैं, डायरेक्ट वहाँ पे आपको टॉपिक्स दे रखे हैं, तो टॉपिक्स में भी कैसे इंपॉर्टेंट आप खोजोगे वो आपको यहाँ पे अगले Golden Rule में पता चल जाएगा, आने वाले Golden Rule में जो मैं अभी आपको डिस्कस करने वाला हूँ। बट आपको ध्यान रखना है कि आपको सारे ही यूनिट्स से प्रिपेयर करना है, कुछ कुछ जो इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं वो वो तो स्पेशली प्रिपेयर करना है, एकदम स्ट्रांगली प्रिपेयर करना है कि अगर वो आपको कह दे, वो आ जाए तो आप एकदम फराटेदार लिखने लगो और फिर रुको मत, वो पूरा आंसर आपका एकदम फ्लो में बने और आप उसको लिखते चले जाओ, ऐसे आपको प्रिपेयर करना है। तो ये प्रिपरेशन कैसी होगी, इसके लिए मैं आपको सेकंड जो मेरा Golden Rule मैं आपको शेयर करना चाहूँगा कि भैया रटना मत, ठीक है, कुछ भी मत रटना, ठीक है। क्यों? क्योंकि यार देखो, अब आप लोग उस इवन पता है मैं ये क्यों बोल रहा हूँ, क्योंकि यार मैं भी जब आपकी मतलब बिगनर्स के एज में था या मेरा फर्स्ट ईयर या फर्स्ट सेमेस्टर था, तब मैं भी यही करता था यार, रटना, बट रटना is not the correct. So यहाँ पे आप क्या करिए, चीज़ों को समझ के पढ़िए कि अगर बाई चांस बाई चांस यहाँ पे पूछा गया आपसे कि what is state, तो आपको जो आपने पढ़ा है ना कि कौटिल्य क्या कहते थे, is a group of people, is the head of people, is the head of public, state is the head of public, इस तरीके से, तो वो क्या कहते थे, उनकी क्या थॉट्स थे उस तरीके से आपको रिलेट करके आपको अपने वर्ड्स में वहाँ पे शो करना है, आपको अपने वर्ड्स में वहाँ पे राइट करना है आपके एग्जाम्स में। रटना नहीं है, रटना आपको कुछ फैक्ट्स हाँ जो होते हैं ऑफकोर्स, जैसे कि डेट हुआ, कोई मिनिस्ट्री है उसका फॉर्मेशन कब हुआ, कब फाउंड हुई, या उसके जो अभी प्रेजेंट में जो करंट के चेयरमैन है, ये सब कुछ अगर फैक्ट्स आप रट के जाओगे और वहाँ पे अपने पेपर में ड्यूरिंग अगर आपका आया ऐसा कुछ वहाँ पे मेंशन करोगे तो डेफिनेटली ये आपके लिए प्लस पॉइंट का रोल करेगा और जब आपके एग्जामिनर जो है वो आपकी कॉपी चेक करेंगे तो वहाँ पे आपका चीज़ें अच्छी तरीके से मार्किंग हो पाएगी। तो रटना नहीं है, चीज़ों को समझ के पढ़ना है। और चीज़ों को समझ के आप पढ़ोगे ना तो क्या होगा मैं बताता हूँ। तब आप ये नहीं सोचोगे कि हाँ कि इसके बाद क्या आएगा, तब आपको लगेगा, तब आप आपके अंदर से ही, आपके दिमाग से ही वो चीज़ें आएंगी कि हाँ इसका ये भी हो सकता है तो हम ये लिखें, अच्छा हाँ इसका ये भी हो सकता है तो हम ये लिखें। बट अगर आप रट के जाओगे ना तो एक के बाद अगर दूसरी लाइन आप भूल गए, जहाँ पे फुल स्टॉप है वो स्टेटमेंट खत्म हुआ है, उसके बाद आप भूल गए कि अगला स्टेटमेंट किससे शुरू है, वहाँ से ही आपका परेशानी शुरू हो जाएगी और इतने बड़े आंसर को आप यहाँ पे इतने बड़े आंसर में लिख के आओगे, ठीक है। तो रटना नहीं है, और अगर आप समझ के पढ़ोगे ना तो इतने से को आप इतना एलेबोरेट कर सकते हो, एक्सप्लेन कर सकते हो, ठीक है। तो एक्सप्लेन वाली थोड़ी सी टेक्निक याद रखना अपने में कि आपको वो चीज़ें एक्सप्लेन करके लिखनी है। ये मत सोचना कि टू द पॉइंट आंसर लिखना है, टू द पॉइंट भी लिखना है, बट वहाँ पे आपको एक्सचे जो एक्सप्लेन होता है ना, एलेबोरेट करके, वो भी चीज़ें आपको लिखनी पड़ेंगी और जितना लिखेंगे आप उतना बेस्ट है। और उसके लिए मैं आपको बता दूं कि टाइम मैनेजमेंट भी आपको ध्यान रखना है। तो टाइम मैनेजमेंट के लिए ऑलरेडी मैंने वीडियो बना रखी है, आप में से कईयों ने देखी होगी, कईयों ने नहीं देखी है तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, आप वहाँ से वो वीडियो देख सकते हैं कि तीन घंटे में बेस्ट स्ट्रेटेजी क्या होगी आपके टेन में से फाइव क्वेश्चंस अटेम्प्ट करने की। सो सेकेंड Golden Rule मेरा मैंने आपको बता दिया कि आपको कॉन्सेप्ट को समझ के पढ़ना है, ना कि रटना है, रटना नहीं है, ठीक है। आते हैं थर्ड नंबर जो हमारा Golden Rule है वो है आपको, जैसा कि मैंने आपको बताया था कि यूनिट वाइज स्टडी, तो मैंने बताया था कि उसमें आपका कुछ टॉपिक्स हैं, तो वो टॉपिक्स आपको कहाँ से पता चलेंगे, ऑलरेडी मैंने इसके लिए भी वीडियो बना रखी है। लेकिन मैं यहाँ पे थर्ड जो Golden Rule मैं आपसे बोल रहा हूँ कि टेक हेल्प फ्रॉम गाइड, ठीक है। कुछ ऐसी गाइड्स आती हैं जिसमें आपको पूरा टोटल फर्स्ट सेमेस्टर का वो जो सिलेबस है वो मिल जाएगा, कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं वो वहाँ पे आपको दिखा दिए जाएंगे। तो उसमें जैसे गाइड लोगे आप तो वहाँ पे क्वेश्चन आंसर के तरह में पूरा डिटेल वर्जन रहता है, उसमें लिखा रहता है कि आपका किस ईयर में कौन सा क्वेश्चन आया, कितने बार पूछा गया, स्टेट है तो स्टेट को लेकर क्या पूछा गया, तो इस तरीके से वो एक ओवरऑल गाइड है जो कि प्रीवियस पेपर में बेस्ड रहती है। तो आप वहाँ से उन क्वेश्चंस को आप समझिए कि हाँ ये क्वेश्चन बार बार पूछा गया है तो मेरे को इसको प्रिपेयर करना है। एक चीज़ और आप यहाँ पे फॉलो कर सकते हो अगर आपकी मर्ज़ी करे तो मैं आपको जस्ट सजेशन दे रहा हूँ कि हमारे जब मैंने मतलब जब हमारा एग्ज़ाम हुआ था ना, तो मैंने एक चीज़ नोटिस की थी कि जैसे 17 में जो क्वेश्चन आया वो 18 में नहीं आया, और फिर 19 में वही 17 वाला पेपर कुछ रिपीट हुआ, ठीक है। तो इसलिए आप जो प्रीवियस ईयर पेपर्स हैं ना, उनके बेसिस पर थोड़ा सा आप ध्यान देना कि अगर स्टेट है कॉन्सेप्ट, या अगर आपका जैसे एस ब्लॉक एलिमेंट्स है तो एस ब्लॉक एलिमेंट से कहाँ कहाँ से क्वेश्चन बने, वो आपको गाइड्स खरीदनी पड़ेंगी। तो वो गाइड्स आपको हर एक कोर्स के लिए अलग अलग गाइड्स आती हैं, परीक्षा और T series and so on so on, T twenty करके, वो भी चीज़ें मैंने आपको ऑलरेडी बता रखी हैं वीडियो के थ्रू, उसका भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। तो अगर आपको गाइड्स के बारे में जानना है किस कोर्स के लिए कौन सी गाइड, तो वो वहाँ से आप जाके देख सकते हो और अपना खरीद सकते हो, ठीक है। तो कुछ इस तरीके से आपका यहाँ पे बीस दिन की स्ट्रैटेजी होनी चाहिए। आते हैं last but not the least, fourth number gold, जो हमारा Golden रूल है वो है आपका रिवीजन, ठीक है। बहुत ही कॉमन है, आप कहोगे सर ये क्या बता रहे हो, बट जो बता रहा हूँ ना यार, इसका मतलब थोड़ा सा जो आप अगर ये चारों Golden रूल आपने अपना लिए ना, तो 20 दिन की स्ट्रैटेजी में आप एकदम बढ़िया से स्कोर कर जाओगे, बिलीव मी, अगर आपने इसको सीरियसली फॉलो किया तो, ठीक है। थोड़ा सा समझ के कि हाँ कौन से क्वेश्चंस पढ़ने हैं, कौन से क्वेश्चंस पर ज़्यादा ध्यान देना है आपको, पढ़ना आपको सब कुछ है, बट कौन से क्वेश्चंस ऐसे हैं जिस पर आपको ज़्यादा ध्यान देना है और चीज़ें ज़्यादा उसमें से अंडरस्टैंड करनी है, ठीक है। कुछ क्वेश्चंस ऐसे होते हैं जिसमें आप सोचोगे कि अरे यार ये तो लिख ही लूँगा मैं, ये तो लिख ही लूँगी, बट कुछ क्वेश्चंस होते हैं जिसमें आपको लगता है कि ये इंपॉर्टेंट है और मेरे को इसको पढ़ना चाहिए क्योंकि मैं इससे ज़्यादा जो मेरे को पता है उससे ज़्यादा मैं नहीं लिख पाऊंगी या नहीं लिख पाऊंगा। उसके लिए आप पढ़ोगे वहाँ पे तो आपको चीज़ें और क्लियर होंगी। फोर्थ नंबर जो मैंने रोल बताया कि आप रिवाइज करोगे, ठीक है। जैसे आपने यूनिट वाइज पढ़ा, 20 दिन में आप जो भी पढ़ो, लेकिन रिवीजन का समय ज़रूर रखो, ठीक है। चाहे आपने दिन भर पढ़ा तो रात में आप थोड़ा सा समय निकाल के उस चीज़ को रिवाइज कर लो, ठीक है। एक रिवीजन अभी करना है, दूसरा रिवीजन आपको एग्जाम से पहले करना है। एग्जाम से पहले तो आप ऑफकोर्स करोगे ही करोगे, तो वहाँ पे एग्जाम से पहले आप कोशिश करना कि कम से कम दो बार आप रिवाइज करो, कम से कम एग्जाम से पहले दो बार रिवाइज करो और अभी पढ़ने के बाद एक बार रिवाइज कर दो, ठीक है। तो अगर आपने ये एक फ्लो बना दिया ना तो आपको चीज़ें एकदम, और क्योंकि मैंने पहले ही Golden रूल बताया कि आपको सेकंड वाला कि आपको रटना नहीं है, समझना है चीज़ों को, तो जब समझ के चीज़ों को याद करोगे ना तो आप जब रिवाइज करोगे तो वो और चीज़ें आपके दिमाग में फिट होती जाएंगी, तो आपको एकदम मतलब मक्खन लगेगा और सब चीज़ें आराम से हो जाएंगी। तो ये थे मेरे कुछ फोर Golden रूल्स। आपको ये फोर Golden रूल्स कैसे लगे कमेंट करके ज़रूर बताइए, और कुछ भी दिक्कत आ रही है, कुछ भी प्रिपरेशन में दिक्कत आ रही है तो भी आप शेयर ज़रूर करिए, हम ज़रूर आपका जो भी सॉल्यूशन होगा, जो बेस्टेस्ट सॉल्यूशन होगा, जो बेस्टेस्ट स्ट्रैटेजी होगी, वो हम आपसे ज़रूर शेयर करेंगे, क्योंकि हम दे चुके हैं एग्जाम तो फेस किया है तो चीज़ें पता है कि किस तरीके से कहाँ कहाँ प्रॉब्लम्स आ सकती हैं, और उसी के रिगार्डिंग मैंने आपको ये चीज़ें फोर Golden रूल्स बताएं। वीडियो अगर अच्छी लगी हो तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। कोई प्रॉब्लम, कोई दिक्कत, कोई परेशानी हो तो भी कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। बाकी अपना ख्याल रखिए, अपने घर वालों का ख्याल रखिए।
All the very best to all of you for your for your exams. बाकी जो चीज़ होगा वो हम आपको अपडेट देते रहेंगे। चैनल पर नए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल बटन जरूर दबा दें, जिससे आने वाले दिनों में आपको ऐसे ही यूज़फुल कंटेंट मिलता रहेगा। अपना ख्याल रखिए, अपने घर वालों का ख्याल रखिए और बने रहिए। जय हिंद, जय भारत।